नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel iconic India में। और दोस्तों आज की ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल होने वाली है, क्योंकि इसमें मैं आपको बताऊंगा 1945 1945 के एक Rare वैरायटी कॉइन के बारे में। हो सकता है जिस कॉइन के बारे में मैं Rare कॉइन्स के बारे में जानकारी दूं, हो सकता है वो आपके पास भी अवेलेबल हो लेकिन आपको पता ना हो। तो मेरी वीडियो के माध्यम से आपको वैल्यू मिलेगी, आपको जानकारी मिलेगी और ये पता चलेगा Rare वैरायटी जो का जो कॉइन है उसकी एक्चुअल में भी मार्केट वैल्यू क्या चल रही है। बहुत छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो सिर्फ न्यूमिस्मेटिक्स जानते हैं, क्या कॉइन्स में क्या क्या चीज़ें देखनी होती है, वही सारी चीज़ों की जानकारी मैं आपको देता हूँ। क्या कॉइन में क्या खास बात होती है जिससे वो Rare बन जाता है। तो अगर आपके पास भी 1945 के वन रुपी के कॉइन्स अवेलेबल है George VI के शासनकाल में जो बनाए गए थे, और अगर नहीं भी है तो ये वीडियो आप पूरी एंड तक देखें ताकि कोई आपको एक कीमती सिक्के की जानकारी आज की इस वीडियो में मिल सके। सबसे पहले बात करेंगे 1945 George VI के शासनकाल में बनाए गए इस वन रुपी कॉइन के मेटल की, वजन की, डायामीटर, शेप, सब कुछ सारी चीज़ें अच्छे से डिटेल में समझेंगे। 50% सिल्वर के ये कॉइन्स होते हैं। अगर मेटल की बात करें उन्नीस सौ उनतालीस तक 91% तक सिल्वर के कॉइन्स आए। उन्नीस सौ उनतालीस के बाद 1940 से 1945 तक 50% के सिल्वर कॉइन्स आए हैं ब्रिटिश British India में। और George VI के शासनकाल में जो जितने भी ये मैंने बताया 1940 से 45 तक के जो कॉइन आए हैं वो सभी 50% चांदी के होते हैं, बाकी 50% उसमें अलग मेटल होता है। वेट की बात करें तो 11.66 ग्राम के सिक्के हैं। डायामीटर की बात करें तो 13.5 mm, 30.5 mm इनका डायामीटर है, शेप राउंड है इनकी। अब अगर मिंट्स की बात करें ये सिक्के कौन कौन सी मिंट में ढाले गए थे, तो ये ढाले गए थे बॉम्बे और लाहौर मिंट में। क्योंकि बात 1945 की है तो उस समय बंटवारा नहीं हुआ था, तो उस समय लाहौर मिंट भी भारत में हुआ करती थी, तो लाहौर मिंट और Bombay Mint में भी ये सिक्के ढाले गए हैं, दो ही मिंट में ढाले गए हैं, उसके अलावा अलग किसी अन्य मिंट में ये सिक्के नहीं ढाले गए हैं। मिंट मार्क की पहचान कैसे करनी है आपको, क्या आपके पास कौन सी मिंट का सिक्का है ये समझ लें आप, क्योंकि दोनों मिंट में ही Rare वैरायटी के कॉइन्स आए हैं वो, और दोनों मिंट में ही कॉमन सिक्के भी आते हैं। तो मिंट मार्क के डिटेल के लिए स्क्रीन पर ये डिटेल दिखा रहा हूँ मैं आपको। ये जो कॉइन आप देख रहे हैं इसमें आप देखेंगे यहाँ फ्लावर, ये जो लोटस बना हुआ है, एरो के माध्यम से समझे, यहाँ पर डॉट या डायमंड है तो ये Bombay Mint में सिक्का ढाला गया है आपका। और अगर यहाँ पर L, L for Lahore mint, तो अगर यहाँ पर एल बना हुआ है तो ये लाहौर मिंट का सिक्का है अपना। तो ये आप अच्छे समझ ले, दोनों मैंने आपको बता दिया है। एल बना हुआ है तो लाहौर मिंट का सिक्का है और डॉट या डायमंड बना हुआ है तो Bombay Mint का ये सिक्का है। अब बात करते हैं जो कॉमन कॉइन्स होते हैं 1945 के, जो आम नॉर्मली सभी के पास, बहुत सारे कमेंट्स भी मुझे इस तरह के आते हैं, हमारे पास 1945 के सिक्के, इनकी कीमत बता दीजिए। तो जो कॉमन सिक्के हैं 1945 की, उनकी वैल्यू सुन लीजिए आप, कितनी कीमत उनकी अभी मार्केट वैल्यू चल रही है। उनकी कीमत तीन सौ रुपये से लेकर पाँच सौ रुपये है। अब जो मैं Rare वैरायटी के बारे में आपको बता रहा हूँ, Rare वैरायटी के बारे में अच्छे से समझ लें आप।
और अपने कॉइन में भी एक बार चेक करें, अगर आपके पास 1945 के सिक्कों का लोट है या 1945 के कुछ सिक्के अवेलेबल है तो जो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ वो आप अपने कॉइन में भी एक बार चेक कर लेना, हाई वैल्यू है काफ़ी ज़्यादा। अब Rare वैरायटी के कॉइन के बारे में बात करते हैं। तो 1945, 1945 में एक Large "5" की वैरायटी देखने को मिलती है। Large "5", ये जो 1945 लिखा है तो ये जो 5 है ये लार्ज होता है, ये बड़ा होता है Rare वैरायटी के कॉइन में। बाकी सिक्कों में कॉमन होता है। साइड बाय साइड देखे, कंपैरिजन में देखे, ये नॉर्मल डेट है, यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर 5 जो है ये नॉर्मल है, लेकिन ये वाली इमेज में यहाँ पर 5 बड़ा है, Large "5 है यहाँ पर। तो ये जो Large "5 वाला सिक्का है ये Rare और वैल्यूएबल सिक्का है। दोनों मिंट में सिक्के देखने को मिलते हैं। Large "5 वाले सिक्के 1945 के One Rupee Coin की बात कर रहा हूँ, लाहौर और Bombay Mint में दोनों में देखने को मिलते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा कम अवेलेबल है, कम देखने को मिलते हैं क्योंकि Rare कॉइन्स है। मेरे पास भी लॉकडाउन से पहले 1940 से लेके 1945 तक के कम से कम 200-300 सिक्के अवेलेबल थे, लेकिन उनमें कोई भी Rare वैरायटी का सिक्का नहीं था। और 1945 के भी उनमें करीब करीब 60-70 सिक्के थे, लेकिन कोई भी उनमें Large "5 का सिक्का नहीं था। तो सिक्के कलेक्टर्स, एक दिल्ली के ही कलेक्टर्स हैं, उन्होंने मुझसे वो खरीद लिए थे अपने कलेक्शन के लिए। बहुत बड़ा कलेक्शन करते हैं वो ब्रिटिश इंडियन कॉइन्स का। तो अब जैसे मैंने बताया, जो Large "5 वाले हैं बॉम्बे और लाहौर मिंट से दोनों में देखने को मिलते हैं सिक्के। कीमत की बात करें अगर Large "5 वैरायटी की, तो इसकी कीमत काफ़ी ज़्यादा हाई है, बीस हज़ार रुपये से लेकर चालीस हज़ार रुपये तक चली जाती है। Bombay Mint की तुलना में लाहौर मिंट का अगर आपके पास Large "5 वाला, ये 1945 का One Rupee है, तो लाहौर मिंट वाले सिक्के की वैल्यू थोड़ी हाई है Bombay Mint की तुलना में। तो कीमत काफ़ी ज़्यादा हाई है, कम देखने को मिलते हैं, Rare कॉइन्स माने जाते हैं। 1945 के George VI के शासनकाल में बनाए गए ये Large "5 वाले सिक्के, तो ये अच्छे से आप समझ ले। अब इसमें एक extremely Rare, अब एक इनसे भी Rare कॉइन के बारे में मैं आपको बताने वाला हूं जिसकी कीमत 1 लाख रुपए से ज़्यादा है, ये आप अच्छे से समझ ले। ये जो स्क्रीन पर आप दोस्तों ये कॉइन देख रहे हैं, ये है 1945 का Large "5, ये है प्रूफ कॉइन, प्रूफ सेट से लूज वो कॉइन आप इसको कह सकते हैं, प्रूफ कॉइन है ये। जो प्रूफ सेट्स बनते हैं ये वो कॉइन है, कॉइन की कंडीशन बहुत ज़्यादा शार्प है। क्लासिकल न्यूमिस्मेटिक गैलरी के एक ऑक्शन में 1 लाख रुपए की कीमत में ये कॉइन बाकायदा बिक चुका है, समझे दोस्तों आप। तो George VI का ये जो सिल्वर प्रूफ रुपी है, ये स्क्रीन पर जो आप देख रहे हैं, ये 1945 में Bombay Mint की तरफ से ढाला गया था, जिसमें Large "5 है और 1 लाख रुपए की कीमत में ये सोल्ड हो चुका है, बिक चुका है। तो अब आप समझ सकते हैं, जो मैंने आपको 20 से चालीस हज़ार रुपये कीमत बताई है Large "5 वाले की, वो नॉर्मल कंडीशन की है, fine, extra fine, very fine condition तक की कीमत है वो। लेकिन ये जो है ये प्रूफ कॉइन है, इसलिए इसकी कीमत 1 लाख रुपए में बिक चुका है।
1945 में Large "5" में 1/4 भी आते हैं, उनकी जानकारी आगे कभी किसी वीडियो में मैं दूंगा। फिलहाल आज की वीडियो में मैंने आपको एक बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल और Rare कॉइन की जानकारी दी है। नीचे मुझे कमेंट करके बताने इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी और नेक्स्ट वीडियो आप मेरी किस टॉपिक पर देखना चाहते हैं, किन कॉइन्स की आप जानकारी लेना चाहते हैं या किसी नोट्स की जानकारी लेना चाहते हैं, तो नीचे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जिस वीडियो से रिलेटेड ज़्यादा कमेंट आएंगे, जिस कॉइन्स या नोट से रिलेटेड ज़्यादा कमेंट्स आएंगे, उस टॉपिक को मैं 100% कवर करूंगा। आज के इस वीडियो को दोस्तों मैं ही खत्म करता हूँ। चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन दबा के वो सेलेक्ट कर लें और हो सके तो दोस्तों ये वीडियो आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करा करें अपने फैमिली मेम्बर्स में, फ्रेंड्स वगैरह में, ताकि उनको भी पता चल सके क्या ब्रिटिश शासन में, ब्रिटिश काल में जो कुछ सिक्के अवेलेबल है उनमें क्या क्या चीज़ें देखनी होती है जिससे उसकी वैल्यू हाई हो जाती है। तो काफ़ी ये नॉलेजेबल और इन्फॉर्मेटिव वीडियो होती है, मेरी वीडियो के माध्यम से आपको वैल्यू मिलती है। तो आज की इस वीडियो को दोस्तों मैं ही खत्म करता हूँ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।